दोस्तों बात करने वाले हैं हम लोग Ujjivan small finance bank share के बारे में। स्टॉक में हम लोग को क्या टारगेट ऊपर की तरफ देखने मिल सकता है या फिर एक नीचे की तरफ स्टॉक गिरावट दिखाएगा, बात करेंगे। आज के दिन स्टॉक में देखेंगे तो सपोर्ट हुआ करता था शेयर का फिफ्टी रुपीज़ का लेवल, लेकिन आज के दिन करीब स्टॉक एक रुपया नीचे की तरफ क्लोजिंग दिखा जो कि forty eight rupees point ninety five पैसे के पास, जो कि अराउंड स्टॉक में थोड़ा सा नेगेटिव साइन है। क्योंकि देखेंगे तो इससे पहले स्टॉक अराउंड हम लोग को पाँच थ्री फोर मंथ से ट्राई कर रहा था फिफ्टी रुपीज़ के ऊपर सस्टेन करने का, लेकिन आज के दिन फिफ्टी रुपीज़ का लेवल ब्रेकआउट होते हुए दिखा। तो किसी ने शॉर्ट टर्म हिसाब से UJJIVAN SMALL FINANCE BANK में इन्वेस्ट करके रखा है या फिर लॉन्ग टर्म हिसाब से आपका stop loss around forty five rupees के पास होना चाहिए, क्योंकि अगर by chance stock forty five rupees का भी लेवल नीचे की तरफ ब्रेकआउट करते हुए दिखता है तो स्टॉक टोटली नीचे की तरफ नेगेटिव हो जाएगा और नीचे की तरफ इवन हो सकता है फोर्टी से लेकर थर्टी रुपीज़ तक का भी फॉल दिखा सकता है। तो स्टॉप लॉस रहेगा फोर्टी फाइव रुपीज़ के पास, मोमेंटम एक्सपेक्ट करेंगे फिफ्टी रुपीज़ के ऊपर। यहाँ से अगर फिफ्टी रुपीज़ के ऊपर स्टॉक निकलता है और मिनिमम दो से तीन दिन तक स्टॉक ट्राई करता है फिफ्टी रुपीज़ के ऊपर सस्टेन करने का, तो स्टॉक में देखेंगे एक अच्छा ऊपर की तरफ हम लोग को मूवमेंट देखने मिलेगा, जिससे शॉर्ट टर्म हिसाब से टारगेट निकल के आ सकता है जो कि अराउंड सिक्सटी से लेकर लगभग सेवेंटी रुपीज़ तक का, और लॉन्ग टर्म हिसाब से स्टॉक हम लोग को हंड्रेड रुपीज़ तक का भी लेवल फिर, फिर से टच करते हुए दिख सकता है। तब तक के लिए इतना इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।